आजी आजसी अठ्मी क्लास ता तीज़ चेप्टर चतर पुज आमा इनु म समझना उसदी तीज़ी एकसरसाइज एकसरसाइज 3.3 दे सामकरन जा रहे हैं एदे तीज़ी एकसरसाइज है एहे समांतर चतर पुज दे गुणा दे दारत एदे विच स्वाल ने समांतर चतर पोज एक अजही चतर पोज होंदी है जिस दियां सामणे वालियां पुजामा जिमें के मैं अथी चतर पोज पी अल एच लई हुई है जिस दियां सानमुख पुजामा सामणे वालियां पुजामा दी लंबाई ब्राबर होंदी है आते एक दूसरी दे समांतर हुन दियाने पुजा P L H E दे ब्राबर भी है आते समांतर है इसे तरह P H पुजा L E दे ब्राबर भी है आते समांतर है समांतर चतर पुज दे इस गोण तो असी पहला तो जानू हा इस तो भीना होर कुछ गोण ने जिनना दे असी वर्तो एक्ससाइच करांगे आओ ना वरे जान लिए जीरे विच पहला गोण जीड़ा है असी ओ कर रहे हैं कि समांतर चतर पोज जी आनि पैरलेलो ग्राम दे सनमुख कोण बराबर हुन दे हन सनमुख कोण केड़े कोण ने जी में आसी कोण P लेंदे हां तां इस ते सनमुख मतलबे दे समने वड़ा कोण E है तां कोण P अते कोण E सनमुख कोण हन कोण P नो आसी कोण HPL HPL भी कह सक दे हैं ते आसी इनू सिंपली कोण P भी कह सक दे हैं इसे तरहां कोण H, इस दा सनमुख कोण L है, सो जिमें के असी होना सनमुख कोण बराबर हों दी हान गोण पड़े आ है, ता असी लिखांगे अगर कोण P जड़ा है, ओ की दे बराबर आएगा कोण E दे, इंगीश दे विच असी इसनु पहलेलोग्राम केने हैं, तेड़ी यदी प्रॉपर्टी है, असी इसनु केने हैं के अपोजिट एंगल्स ओफ पहलेलोग्राम आर इकोल, जिड़ा है कोण है, अपोजिट एंगल H है, इन्हों असी एंगल P, H, E, P, H, E, भी कह सकते हैं, इन्हों कल्ला कोण H भी लिख सकते हैं, इस दा सानमुक कोण जो अपोजिट एंगल L होएगा, जा फिर आसी इन्हों लिखांगे P, L, E, P, H, E, कोण बराबर है, P, L, E, दे, दूसरी प्रापर्टी है के लाग में कोण संपूरक होंदे हन, संपूरक सप्लिमेंटरी एंगल्स, संपूरक कोण ओ, कोण होंदे नहीं, जिन्हा दा जोड एक स्वस्ती डिगरी होंदा है, असी इस एबंध क्लास दे विच पढ़या ह है, ता हार एक कोण दे दो लाग में कोण ने, इना कोणा दा जोड किना होंदा है, 180 डिगरी, तीजे यही प्रापर्टी है, ओ है के स्वांतर चतर पो जिदे विकरन जेड़ी है गिने, एक दुसरे नो सामदो पाजित कर दे हन, विकरन मतलब जिदो असी दे सिखरा नो मिल होने हां, ता ही जिदी इस रेखा खंड बन दा है, इसी दो विकरन कहने है, डाइगनल, जि में के देच एक डाइगनल पी है, दूसरा है, एक दूसरे नो सम, सम मतलब बराबर दो, पाजित मतलब पागाविच वंड देहन, यानि इसी कह सकते हैं, के डाइगनल हिस्सा है, ओ कीदे बराबर होएगा, O, E दे, सिमलली, O, H जिड़ा हैगा, ओ कीदे बराबर होएगा, O, L दे, एथो सानु प्रापत होंदा है, के O, P बराबर O, E, आते, O, H बराबर O, L, तो एक गुण जोड़ा लास्ट वाला है, असी आज़ी किता होया है, के सानमुख पुझा आमा, बराबर आते, समानतर होंदिया है, आओ एदे बरे भी लेख लिए, के अगर आसे एक पुझा लेंदे, हाँ, P, L, ताहां एदे बराबर पुझा होजेगी, H, E, आते जे दूसरी पुझा लेंदे, आसी, P, H, ताहां एदी यदी सानमुख पुझा है, आपो क्वश्चन जेड़ा हैगा, A, B, C, D, एक समानतर चतर पुझा है, इस दे गुणादी वर्तों करके खाली थामा परो, असी, A, B, C, D, समानतर चतर पुझा हैगी, यदे ड्राउ कीती होई है, उस दी सहायता नरसी है, खाली थामा परनी यानी, पहली थोनू साइड देती हो हैगी, सो इत्थे साधे को लेदे सामने वाली केड़ी पुझा है, B, C, कारन से यह थे लिख सकते हैं, के सानमुख पुझावा जेडियां है गियाने, ओहो, बराबर हों दिया हैं, आप उज़र साइड जार, इकुल, सिम्लरली साधे कोल कोण है, D, C, B, A वड़ा कोण, A की की लिख सकते हैं, D, A, B, ता इस खाली थाम दे विच की आएगा, कोण, D, A, B, इदा कारन की है, क्योंकि यह है, सनमुख कोण की हों देहन, बराबर, अगे है, O, C, यह विकरन है, डाइगनल दा एक हिस्सा है, एक हिस्सा दुझे दे बराबर होएगा, ता O, C बराबर की द क्योंकि जेड़ी विकरन हन, ओकी करदेने, एक दुझे नूं सम दुपाजित करदे हन, डाइगनल बाइसेक्ट इच अदर, अगे साटिकल है, मैजर ओफ D, A, B, कोण D, A, B, यानि के वाला कोण, एदा माप, प्लस, कोण C, D, A, D ते कोण बन दा, इनना दोना कोणा दे के डिगरी, एधे असी लिखांगे के लाग में कोण जेड़े हैं, ओकी होंदेने, संपूरक होंदेने, जाआसी कमांगे के अधेसेंट एंगल्स जेड़े हैं के ओकी होंदेने, सुप्लिमेंटरी होंदेने सेकिंड कोश्चिन एदे विछ साधे कोल एक समांतर चतर पो जित्ती होई है आपनु क्या गया है कि जड़िये चो अग्यात X, Y, Z ने उन्हादे मोल पता करने ने सानुद देच इक कोई कोण पता है पहला असी लेखला मांगे कि असी के सीज वारे गाल कर रहे हैं असी एक समांतर चतर पो जह है A, B, C, D ओधे वारे गाल कर रहे हैं ओधे की चीज है साधे कोल कोण B दा माप देता होया 100 डिग्री बाकियां दे असी पता करने हैं हुन इस कोण दे नाल सिद्धा सिद्धा जड़ा सी कोण पता कर सकते हैं एवी कर सकते हैं क्योंकि ये दो में कोण केड़े ने सनमुख कोण तेदा मतलव जड़ा है वाई है वो कीदे बराबर आजेगा 100 डिग्री दे क्यों सनमुख कोण बराबर हुन दे हन उन सानू ए कोन पता लग गया कि एह किनने डिग्रीदशा है सो डिग्रीदशा है उन सी इदी सहतानाल X भी पता कर सकते हैं Z भी पता कर सकते हैं Z ते 100 ता रिलेशन भी होई है किड़े कोन बढ़ दे है tomar लाग में को न लगे में लाग अप्यां ही में। लाग में कोण चेल बृबर एक्वस मेंạoने साथ रमा में स chỉनेória में गोच हेलां, लाग में लाग में लाग में कोयां के जोड़ बराभर 0, साथेकोलE manipulating कोण जोड़ भंहा संबस्डा कर दोन होग। ताँ Z दा माप आजेगा साड़े कुले 80 डिगरी सो साड़े कुल दो कोण आगे तीजा है X उने Z दे X दो में केड़े कोण ने बिल्कुल सही A जड़े 2 में कोण ने इहे सनमुख कोण ने और सम कोण जड़े है कि यो की हुंदिया बराबर जे Z दा माप 80 डिगरी है ताँ X दा माप पी किनना होएगा 80 डिगरी X कराशी तिनना दे फिर एंड दे माप लिख सकते हैं X किनना है Y किनना है Z किनना है सानुख कोण जड़े दा आंसर है उहो प्रापत हो जाएगा इस तो बिना अगे दा सेकेंड पार्ट है ताँनों एक फिगर गिवन है जी दे विच एक कोण सानुपता है 50 डिगरी X दे Y दे माप असी पता करने है Z दे दा बाहरी कोण है इथे ऐसी जड़े ऐसी पहला समानतर रिखामा दे विचकार बने होए प्रापटी नो असी लागू करांगे थे एक सानुपता है दो मेरे खामा समानतर रिखामा ने इहे ना दी काट मी रेखा है जैसी थोड़ा एक स्टेंड करके देख दे हैं काट मी रेखा है ये दो में कोण जड़े है गिने केड़े कोण बन देने संगत कोण असी इस प्रापटी दा इथे यूज करांगे ता सब तो पहला असी जड़े अंदर ले कोण ने उन्हादा माप पता कर लिए जिमें कैसी देखांगे पंजाह आते वाई है दोनों केड़े कोण ने लागमे कोण ते लागमे कोणा दा जोड जेड़ा है ओ किनना हुन्दा है 180 डिगरी इत्थे असी फेरो कारन लिखांगे लागमे कोणा दा जोड वाई दा माप किनना आजेगा 180 85 दूसरी साइड लेके जामांगे ता वाई दा माप जेड़ा साधी कोण आगया एक सो ती डिग्री, हुन सानु वाई दा माप पता लग गया, अग्गे सानु पता है, वाई ते एक्स, ए दो में आपस्ट केड़े कोण ने, आपोजिट एंगल, सनमुख कोण, जेड़े के की हुंदे ने, बरबर, सो सनमुख कोण लिख ले, अगर वाई एक सो ती डिग्री है, ता एक्स दा माप भी थे, असी किन्ना आग्या, साधे कोण 30 डिग्री, हुन अग्गे साधे कोण Z है, जेमें आसी गाल कीती, के एहे दोने समांतर रिखावाने, एहे नदी काटमी रिखा ये, ते एक्स अते Z जेड़े है, गिने, ओ दोने केड़े कोण आगे, संगत को corresponding angles ते सानू already x दा माप पता है किन्ना 103 डिगरी ता z दा माप भी किन्ना आ गया 103 डिगरी एथे पर सी एंड ते तिन्ना दे माप लिखदांगे x y z जड़े है कि तिन्ना दा माप 103 डिगरी आ गया अगला पार्ट जड़ा है एथे विच्वी सानू unknown values x y z दी वैल्यू पता करनी है इत्थे विच्वी साड़े पहला आसी पड़े होई concepts ने वो यूज हुन दे है जिमेंके आसी देख रहे हैं कि ए दो में कौन जड़े है गया ए आपस दे विच्वी केड़े कौन ने सिखर सन मुख कोन वर्टिकली आपोजिट एंगल जेड़ा एस अडिकुले साइन है एक किने डिगरी दे यसी यूज कर दियां 90 डिगरी देँ ते एथे असी यह नूँ छलो कौन वान दे लाने है ना में दा कि कौन वान जेड़ा है एंगल वान है ओ किने डिगरी दा है 90 डिगरी है and we know that के x अते angle 1 जेड़ी है गिने एक केड़े कोण ने सिखर सानमुख कोण vertically opposite angles x किना जीगा इत्थो 90 degree होन सानु x दी value पता लागी होन आसी देख देख दें साधे कोड एक कोण है एदा सानु ये कोण पता लाग गया 90 degree एक किने डिगरी दा एक तिकोण दे सानु अगर दो कोण पता ने तीसरा सी पता कर सकते है प्रॉपर्टी भी असी 7th क्लास कीती हुई है तिकोण दे तिन कोणा दा जोड ता असी की लवांगे होन एक 90 degree है जहां सी चलो पहला x लिख लेने है x प्लस 3 degree प्लस y तिना दा जोड किना है 180 degree कारण असी ग्री लिखांगे तिकोण दे तिन कोणा दा जोडु एक सानु पता है 90 degree प्लस 3 degree प्लस y एनना दा जोड साधे कुल आ गया 180 degree तिne y जड़ा है एदा माप साधे कुल किना आ गया 180 degree, दिग्री वाई दा माप जड़ा साठे कुल आ गया ओ हुआ गया 60 डिग्री दा हुन साठे कुल कौन बच्या है जेड हुन अगर सी त्यानना देखिए ता ए रेखा ते ए रेखा दूमें केडिया ने समंत रेखामा और एहे इना दी केडी रेखा है काट में रेखा एक एंगल वाई है दूसरा एंगल जेड है यह साठे कूल बढ़िया हुआ यह रेखामा ने इत्थे साठे कूल कौन बन रएया वाई इत्थे बन रीएկा जेड समंत रेखामा काट में रेखावाँ ता है कोडे जेडे कौन ने दुनों केड़े वणे वाई थे जेड यहन अंदर ले एकांतर कोन? ए विकी हुन्दे ने? ब्राबर Z दे Y अंदर ले एकांतर कोन? यह उसी कहने या Alternate Interior Angles या Interior Alternate Angles यह विकी हुन्देने? ब्राबर और फिर जिये साड़े कोले ब्राबर हुन्देने ता Y दी value 60 डिगरी सी Z the value भी किन्नी degree साथे को लागी 60 degree साथे कोल चेड़ा मुल है X दा 90 degree Y दा 60 अथे Z 60 degree आ गया सो इस तरह साथे कोल चेड़ा है सेकंड पार्ट है उब यह सी complete कर लिया है थर्ड पार्ट सॉरी अगी question है सेकंड दा 4 पार्ट है इदे वेच वी तामने एक figure गिवन है जी दे वेच साथे कोलो ही आन्नोंज X, Y, Z है गया सेम जिमें इसी पहला अल्डेडी किता है कि ए दोने समंतर रेखा माने एहे ते एहे और दोने समंतर रेखा माने एहे उन्हादी काट मी रेखा है समंतर रेखा समंतर रेखा काट मी रेखा जी काट मी रेखा है ता X, Z, Z ते असी डिग्री ने एह फिर दोने केड़े कोन बनगे संगत कोन corresponding angles लिख सक देया कि Z ब्राबर 80 डिग्री क्यों संगत कोन एह दोने समंतर रेखा है एहे काट मी रेखा है एह Z है एह साधे कोल की है 80 डिग्री है सानु कोन Z पता लाग गया होन असी देख देया Y अते 80 डिग्री एह दोने कोन आपस दे विच केड़े कोन ने हाँ जी Y बराबर 80 डिग्री क्योंकि ए केड़े कोन ने सानमुख कोन असी होने सिख्या है कि सानमुख कोन की होन दे हन बराबर होन दे हन होन सी X tte Y तो पता कर सकते है 80 डिग्री आ गया X यक्स थे Y ने लाग मे कोन ने जाहां सी X tte 80 डिग्री तब फता कर सकते है इस एंगल न शी ले रहे हैं कि X प्लस 80 डिग्री ब्राबर के ना जो 180 degree क्योंकि दो में कोन है गिने लाग में कोन ते लाग में कोना दा जोड जड़ा हैगा ओकी हुंदा है 180 degree ता इत्थो साढ़े कोले x दी value जड़ी हैगी है ओकी आगी 100 degree z जड़ा हैगा ओस साढ़े कोल 80 degree है ते y भी 80 degree है अगला पार्ट जेड़ा हैगा ओधे विचसी एकस वाई जाट दियें वैल्यूस फाइंड करने या नहीं होड़ा सी देखते हैं कि साड़ेकुल वाई है ओधे सानुमुख कोण 112 डिगरी है ता सिद्धा साड़ेकुल जेड़ा है वाई है 112 डिगरी कारण की है सनुमुख कोण सानुम पता लागया 112 डिगरी चाली सानुम पता है ते कोण दे तेन कोणा दे जोड़ा माप असी फिर तु लगा माँगे 112 डिगरी प्लस 40 डिगरी प्लस x बराबर 180 डिगरी ते कोण दे तेन कोणा दा माप दा फॉर्मिला सी फिर तु लगा माँगे होड़ा सी इन द साड़ेकुल वैल्यू जोरी है आई है अठाई डिर्ग्री के उसी चो विच्छो एक सव बन्जा नो मैनस करके उसी यह थे तेस साड़े कोल X V है हुझ साड़े कोल वेल्यू है वची है Z लेख दि और असी देख देख दिया है दो में समांतर रेखा वाने एहे हो दी काट में रेखा है एक सते जेड एक एड़े कोंड बन देने जेड़े असी उपपर करके हटे हैं अंदर ले एकांतर कोंड इंट्रियर अल्टरेट एंगल्स एता मतलब जेड़ा जेड़ है ओधी वैल्यू भी किन्हीं आगी है साढ़े कोड़े अठाई डेगरी से इस पर बास अडिकल थर्ड कॉश्चिन है कि एक चतर पुझ एभी सीडी समानतर चतर पुझ हो सकती है कोई आसान नों चतर पुझ दित्ती है और पुछे कि समानतर चतर पुझ हो सकती है पहली है कि जेकर कौन डी ते कौन बी ब्राबर 1803 हों की ऐस स्थिती देविच कोई चतरपुज समानतर चतरपुज हो सकती है कौन D ते कौन B इनना दा साम 180 डिग्री देखो समानतर चेतर वो जे होवे मालो ता डी ते कोण बी दी गाल कीती है दोने केड़े कोण ने सानमुख कोण और सानमुख कोण की हुंदेने बराबर यानि के असी अगर डी दी जेगा ते वी वैलियो पूट कर देया चोला पर करके देख देया च साथे कोण बी किन्ना आ गया 180 90 डिग्री यानि कोण बी दा माप 90 और ये दोनों ब्राबर ने था डी दा माप भी किन्ना हुगा 90 डिग्री था सिम्लरली अगर आसँ जिह होणा असी है कह रहे है कि कोण बी दे कोण डी दोना था माप 90 डिग्री है 90 डिग्री थी ये ये पूदे सारी ऑग किस तिती चुन देने केrices चुन देने जाता हूं वर्ग चुन देने जाओ आयत चुन दिया तो येड़ी सानों और कंडिशन दि चुन्दावर्ग दे, आयते दे केस दे विच ए समानतर चतरपोज हो सकती है, इस तो विना किसे होर दे विच नहीं हो सकती, सेकिंड है, एबी ब्राबबर डी सी 8 सेंटीमीटर, एबी ते डी सी थो नूं 8-8 सेंटीमीटर आपनों देती है, एडी तो नूं क्या 4 सेंटीमीट ते BC जड़ी है कि ये 4.4 cm, ये 4 cm है ते 4.4 cm है, सेकंड पार्ट दे विच अडी जड़ी है वो BC दे ब्राबर नहीं है, तैदा मतलब ये समांतर च्रतर पोज नहीं हो सकती, थार्ड दे विच तुसे देखो तानू एंगल ए दितता होया 70 डिगरी, ते C दितता होया 5 डिगरी ये 2 में केड़े कोण ने, सानमुक कोण ब्राबर है, नहीं है, ता सानमुक कोण ब्राबर नहीं है, जे ब्राबर नहीं है न, ता एहे जेड़ी है गिया समांतर च्रतर पोज नहीं हो सकती, चाथा कॉशन, एक च्रतर पोज दा राफशितर खिचो, जो के समांतर च्रतर पो तो ना दे माप बराबर हों यह सी किसे भी तरह दी कोई पतंग जड़ी शेप दी हैंगी फिगर असी ला सकते हैं जी देच दोने पजामा बराबर ने ते दो में बराबर ने ते तुसी कौन इनु एस कॉन नूं कटावधा सकते मैं पहले ही दो कर ली होई है कि कोई जमेत्थ नहीं है पर उस दे सान्मुख कॉन जड़े सामने वाले हो की ने बराबर ने तासी कोई भी फिगर एटो लेके डौ कर सकते हैं जीड़ी पतंग शेप दी होवे तासी यहनु जो कॉन बदा आमांगे तो उब्यस लेना कॉन अच फर्क आ सकता पंजमां क्वेश्चन है किसे समानतर चतर पोज दे दो लाग में कोना दान पात तेन उन पात दो है समानतर चतर पोज दे सारे कोना दा माँ आप पता करो लाग में कोण कोई भी जमें असी ए दोनों लेलने या पी ते एस लेलने या दो लाग में कोण ने इन दान पात जड़ा हैगा वो थ्री रेशो ट ता आसी एक कोण नू 3x मान लांगे, दूसरे नू 2x मान लांगे, ता आपा की लेने हैं कि जड़ी समानतर चतर पोज PQRs दे विच मान लेने हैं कि जड़ा कोण P है, ओ किन्ना है 3x है, ते कोण Q है, ओ किन्ना है 2x है. असी जान दे हां कि लाग में कोणा दा जोड किन्ना हुन्दा है 180 degree, यानि के साथे ये दूने लाग में कोण जड़ी है गिने, मैं थे कोण Q लेले है ता अपा इनू स्पोस कर लेने है, Q नू, पी ते क्यू, इनना दा जोड किन्ना होगा 180 degree, पी दी वैल्यू है गिया 10x, क्यू दी वैल्यू किन्नी है 2x, 3x प्लस 2x किन्ना हो गया 5x, इत्थे साथे कोणे आजेगा 180 बटा 5, होण इसी येनू कट देया अगर, 60 degree आगया, साथे कोणे, जिदों असी 180 नू, पांच नाल कट देया, ता साथे कोण जीडी है वैल्यू है, 60 degree आगी, ए साथे कोण, x दी वैल्यू आई है, 60, सानू कोण पता करने है, ता कोण जीड़ा हैगा, पहला 10x सी साथे कोण, यानि 10x6, ए साथे कोण आजेगा, 108 degree, ते दूसरा जीड़ा हैगा, कोण, q सीगा, ओ है, 2x6, ए साथे कोण आजेगा, 72 degree, कोण, उसी थे वैल्यू पूट कर सकते हो, p दी वैल्यू पूट कर लो, किन्ही आजेगी, 108 degree आजेगी, जे p 108 है ता ही वी किन्ना होएगा, 108 होएगा, ते q दी वैल्यू आपम फाइंड कीती है, 72 degree, ते ए दी भी 72, तुसी इना सारे आँदा जोड करके देख सकते हो, कि अगर इन 180 degree बन दिया, कि सानु पता है कि लाग में कोण इननों दा जोड किन्ना होँदा, 180, इनना दा भी 180, ता 180, ते 180 किन्ना होगया, 360 ता इस तरह साठी कोल जेड हैगा, इस क्वेश्चन दान से साठी कोल आगया है, क्वेश्चन नमबर 6, किसी समांतर चतर पूझ दे दो लाग म सारे कोन दा माप बराबर है, स्वेश्चन दान सारे कोन दा माप पता करो, इस अनु सारे अंदर की लाग में कोंना बराबर ने, जमें आसी A थे B का ये, ये दो ने बराबर ने, A वी X है ते A बी X है, ठीक है, लेक्ट, मन लेणने आसे, कि जड़ा एंगल है A, वो भी X है, ते जड़ा B है वो भी X हो नशानों पता है के लाग में कुणा धा जोड किना होंडा 180 जानी A थे B धा जोड किना होगा 180ο X ते X 180 दिग्र 2X ब्राबर 180 X किना आगया 1802 जाने के X किना आगया जदो होण E साधे खोछे कौन एक जड़ा है एजड़ा है इदा मतलब साधे कौन कुन किनने डिगरी था हो गया A B किनना हो गया 90 डिगरी होण सानु ने क्या है थे सारे कुन है माहप पता करो सानु पता है A ते C जड़ी है गिने उपराबर होनगे क्यों, क्योंके केड़े कोन ने, सनमुख कोन ने ते इदा मतलब जड़ा C है, ओवी किन्ने डिग्रीदा होएगा 90 डिग्रीदा इसे तरह साथे कोल जड़ा है, कोन B है कोन B थे D, इवी केड़े कोन ने, सनमुख कोन ने यह दा मतलब साड़े कोल जड़ा कोण D है ओवी किन्ने डिग्रीदा होएगा 90 डिग्रीदा होएगा ता इस तरह साड़े कोल जड़ी जड़ी सानु फिगर दिती होई है A, B, C, D ओधे सारे कोण आँदा माप जड़ा है A बराबर B बराबर C बराबर D सारे आँदा माप किन्ने डिग्रीदा होएगा 90 डिग्रीदा होएगा ता इड़ी सारे कोण 90 डिग्रीदे ने That means कि जड़ी साड़े कोले फिगर है एहे आयत जां वर्ग हो सकती है जिमें कैसी पहला भी कीता है कि आयत दे वर्ग दे वेच जड़ी हैगे परपरटीज सिखियां ने समांतर चतर पोज़ दिया इदे सानमुख कोना दा जोड सानमुख कोन बराबर होंदे हन लाग में कोना दा जोड 180 डिग्री होंदा है जा इस दे जड़ी विकरन ने ओ एक दूसरे नों साम दुपाज़त कर दे हन किते हैं अब पहले हैं परापरटीज जोड़ियां समांतर चतर पोज़ दे जड़े जोड़े समंतर रेखा मां ते एक काट मी रेखा दोरा जड़े बने हुए कोण ने उन्हान ये प्रॉपर्टीज भी असी यूज कीतियां जिना में चसी यूज कीता संगत कोण ब्राबर हुंदे हां ते अल्टरनेट इंटिरियर एंगल अंदले कांतर कोण तैसरा जड़े हैगे हो सकते ने अगर सानू प्रॉपर्टीज याद होंगी है प्रॉपर्टीज नो से याद करना है रिवाइस करना है और इंपॉर्टेंट टाइप है जड़ी सानू पेपर देविच अंदी है तो इस हमसी में उमीद कर दियां कि जड़ा थोड़ा याज सुसी एक्ससाइस 3.3 याद से हमसी एक ठर लंप कर देविच डोड़ार सबस्ग कर दे नाद खळंची एकड्व है और रे वह है ङाद है ृऴज हमसी है आदी हैㅎ लेमीद प्रॉड प्रczyलिज